नमस्कारम। Dr. Rekha Verma, राजकीय Bangur College Didwana से। आज का मेरा विषय है बीए प्रथम वर्ष Hindi साहित्य प्रथम प्रश्न पत्र का, और हम बात करते हैं कबीर का रहस्यवाद। <clears throat> रहस्यवाद जीवात्मा की उस अंतर्निहित प्रवृत्ति का प्रकाशन है जिसमें वह दिव्य और अलौकिक शक्ति से अपना शांत और निश्चल संबंध जोड़ना चाहती है। यह संबंध यहाँ तक बढ़ जाता है कि दोनों में कुछ भी अंतर नहीं रह जाता। जीवात्मा की शक्तियाँ इस शक्ति के अनंत वैभव और प्रभाव से ओतप्रोत हो जाती हैं। जीवन में केवल उसी दिव्य शक्ति का अनंत तेज अंतर्निहित हो जाता है जो और जीवात्मा अपने अस्तित्व को एक प्रकार से भूल सा जाती है। एक भावना, एक वासना हृदय में प्रभुत्व प्राप्त कर लेती है और वह भावना सदैव जीवन के अंग प्रत्यंगों में प्रकाशित होती रहती है। यही दिव्य संयोग है। आत्मा उस दिव्य शक्ति से इस प्रकार मिल जाती है कि आत्मा में परमात्मा के गुणों का प्रदर्शन होने लगता है और परमात्मा में आत्मा के गुणों का प्रदर्शन। कबीर की, कबीर की उलटबासियाँ इसी भावना पर चलती हैं। संतो जागत नींद न कीजै, संतो जागत नींद न कीजै, कालक नहीं खाई कल्प नहीं व्यापे, देह जरा नहीं छीजै। उलटी गंगा समुद्र ही सूखे, शशि और सूर गरा से, नवग्रह मारी रोगिया बैठे, जन्मे बिंब प्रकाश है। बिनु चरणन की दो दिशि धावे, बिनु लोचन जग सूझे, ससा उलटी सिंह को आसे, अचरज को बूझे। इस प्रकार संयोग में इस प्रकार का उन्माद होता है, नशा रहता है। उस एकांत सत्य से, उस दिव्य शक्ति से जीव का ऐसा प्रेम हो जाता है कि वह अपनी सत्ता परमात्मा की सत्ता में अंतर्हित कर लेता है। उस प्रेम में चंचलता नहीं रहती, अस्थिरता नहीं रहती, वह प्रेम अमर होता है। ऐसे प्रेम में जीव की सारी इंद्रियों का एकीकरण हो जाता है। सारी इंद्रियों से एक स्वर निकलता है और उनमें अपने प्रेम की वस्तु के पाने की लालसा समान रूप से होने लगती है। इंद्रियां अपने आराध्य के प्रेम को पाने के लिए उत्सुक हो जाती हैं और उनकी उत्सुकता इतनी बढ़ जाती है कि वे उसके विविध गुणों का ग्रहण समान रूप से करती हैं। अंत में वह सीमा इस स्थिति को पहुंचती है कि भावोन्माद में वस्तुओं के विविध गुण एक ही इंद्रिय पाने की क्षमता प्राप्त कर लेती हैं। ऐसी दशा में शायद इंद्रियां भी अपना कार्य बदल देती हैं।
कार्य बदल देती हैं। एक बार प्रोफेसर जेम्स ने यही समस्या आदर्शवादियों को सामने सुलझाने के लिए रखी थी कि यदि इंद्रियाँ अपनी अपनी कार्यशक्ति एक दूसरे से बदल लें तो संसार में क्या परिवर्तन हो जाएंगे। जैसे कि यदि हम रंगों को सुनने लगें और ध्वनियों को देखने लगें तो हमारा जीवन में क्या अंतर आ जाएगा। इस इस रहस्य को सेंट मार्टिन ने बोला, मैंने उन फूलों को सुना जो शब्द करते थे और उन ध्वनियों को देखा जो जाज्वल्यमान थीं। कबीर का रहस्यवाद अपनी विशेषता लिए हुए है। वह एक ओर तो हिंदुओं के अद्वैतवाद के क्रोध में पोषित है और दूसरी ओर मुसलमानों की सूफी सिद्धांतों को स्पर्श करता है। इसका विशेष कारण यही है कि कबीर हिंदू और मुसलमान दोनों प्रकार के संतों के सत्संग में रहे और वह प्रारंभ से ही यह चाहते थे कि दोनों धर्म वाले आपस में दूध पानी की तरह मिल जाएं। इसी विचार के वशीभूत होकर उन्होंने दोनों मतों से संबंध रखते हुए अपने सिद्धांतों का निरूपण किया। रहस्यवाद में भी उन्होंने अद्वैतवाद और सूफी मत की गंगा जमनी साथ ही बहा दी। अद्वैत मार ही मानो रहस्यवाद का प्राण है। शंकर के अद्वैतवाद में जो ईसा की आठवीं सदी में प्रादुर्भूत हुआ, आत्मा और परमात्मा की वस्तु एक ही सत्ता है। माया के कारण ही परमात्मा में नाम और रूप का अस्तित्व है। इस माया से छुटकारा पाना ही मानो आत्मा और परमात्मा की फिर एक बार एक ही सत्ता स्थापित करना है। आत्मा और परमात्मा एक ही शक्ति के दो भाग हैं जिन्हें माया के पर्दे ने अलग कर दिया है। जब उपासना या ज्ञानार्जन पर माया नष्ट हो जाती है तब दोनों भागों का एकीकरण हो जाता है। कबीर इसी बात को इस प्रकार लिखते हैं, जल में कुंभ कुंभ में जल है, बाहर भीतर पानी, फूटा कुंभ जल जल ही समाना, यह तत् कहो ज्ञानी।
एक घड़ा जल में तैर रहा है, उस घड़े में थो, पा, थोड़ा पानी भी है। घड़े के भीतर जो पानी है, घड़े के बाहर के पानी से किसी प्रकार भी भिन्न नहीं है, किंतु वह इसलिए अलग है क्योंकि घड़े की पतली चादर उन दोनों अंशों को मिलने नहीं देती। जिस प्रकार माया ब्रह्म के दो स्वरूप स्वरूपों को अलग रखती है, कुंभ के फूटने में पानी के दोनों भाग मिलकर एक हो जाते हैं, उसी प्रकार माया के आवरण के हटने पर आत्मा और परमात्मा का संयोग हो जाता है। यही अद्वैतवाद कबीर के रहस्यवाद का आधार है। कबीर का रहस्यवाद बहुत गहरा है। उन्होंने संसार के परे अनंत शक्ति का परिचय पाकर उससे अपने को संबद्ध कर दिया है। उसी को उन्होंने अनेक रूपों में प्रदर्शित किया है, जैसे हरि मोर रहटा मैं रतन प्योरिया, हरि का नाम ले कततिक बहुरिया। छो मास तागा बरस दिन कुकरी, लोग कहें भल कातल बपुरी, कहें कबीर सूत भल काता, चरखा न होई मुक्ति कर दाता। देखने में अर्थ यह सरल होता है, पर वास्तव में कितनी गहरी भावनाओं से ओतप्रोत है यह विचारणीय है। रूपक भी चरखे से लिया गया है, इसलिए कि कबीर जुलाहे थे, ताना बाना और चरखा उनकी आंखों के सामने सदैव झूमता होगा। उनकी इस स्वाभाविक प्रवृत्ति पर किसी को आश्चर्य नहीं होना चाहिए। अब यदि चरखे का रूपक उस पद से हटा लिया जाए तो विचार की सारी शक्ति ढीली पड़ जाएगी और भावों का सौंदर्य बिखर जाएगा। कारण है कि रूपक बिल्कुल स्वाभाविक है। कबीर को चलते फिरते यह रूपक सूझ गया होगा। स्वाभाविकता ही सौंदर्य है, अतएव इस स्वाभाविक रूपक को हटाना सौंदर्य का नाश करना है। स्पष्ट है कि आत्मा और परमात्मा का संबंध चित्रित करने में रूपक का सहारा कितना महत्व रखता है। रहस्यवादियों ने तो यहाँ तक कह दिया है कि यदि उन्हें अपने भावों के उपयुक्त शब्द नहीं मिले तो उन्होंने नए कर डाले हैं। मकड़ी के जाले के समान उनकी कविता विस्तृत है। उससे नए शब्द और भाव उसी प्रकार निर्मित किए गए हैं जिस प्रकार एक मकड़ी अपनी इच्छा अनुसार धागे बनाती और मिटाती है। कबीर ने उदाहरण दिया है। <clears throat> जो चरखा जरी जाए, बढ़ैया ना मरे। मैं कातो सूत हजार, चरखुला जिन जरे। बाबा मोर ब्याह कराव, अच्छा बरही तकाए, जो लो अच्छा बर न मिले तो लो तुम ही बिहाए। इसका अर्थ भी साधारण से कि यदि चरखा जल भी जाए तो उसको आप बनाने वाला बड़ा ही नहीं मर सकता। पर यदि मेरा चरखा ना जलेगा तो मैं उससे हजार सूत काटूँगी। बाबा अच्छा वर खोज कर मेरा विवाह करा दीजिए और जब तक अच्छा वर न मिले तब तक आप ही मुझसे विवाह कर लीजिए। नगर में प्रथम बार पहुँचते ही शोक और दुख सिर पर आ पड़े। एक आश्चर्य हमने देखा कि पिता के साथ पुत्री ने अपना विवाह कर लिया। फलतः एक समधी के घर दूसरे समधी आए और बहू के यहाँ भाई। रहस्यवाद की पहली विशेषता है कि उसमें प्रेम की धारा अभूत रूप से बहनी चाहिए। रहस्यवादी अपनी अनुभूति में वह तत्व पा जाए जिससे उसके सांसारिक अलौकिक जीवन का सामंजस्य हो। प्रेम का मतलब हृदय की साधारण सी भावों की स्थिति ना समझी जाए, वरन वे अंतरक और सूक्ष्म प्रवृत्ति हो जिससे जिससे अंतर जगत अपने सभी अंगों का मेल बाहर जगत से कर सके। प्रेम हृदय की वह घनीभूत भावना हो जिससे जीवन का विकास सदैव उन्नति की ओर हो। चाहे वे प्रेम एक बुद्धिमान के हृदय में निवास करे अथवा एक मूर्ख के हृदय में, किंतु दोनों स्थानों में स्थित उस प्रेम की शक्ति में कोई अंतर ना हो। प्रेम का संबंध ज्ञान से नहीं है, वह हृदय की वस्तु है, मस्तिष्क की नहीं। अतः एक साधारण से साधारण आदमी उत्कट उत्कृष्ट प्रेम कर सकता है और एक विद्वान प्रेम की परिभाषा से भी अनभिज्ञ रह सकता है। इसलिए प्रेम का स्थान ज्ञान से बहुत ऊंचा है। रहस्यवाद में उतनी ज्ञान की आवश्यकता नहीं जितनी प्रेम की। अतः कहा गया है कि ईश्वर ज्ञान से नहीं जाना जा सकता, प्रेम से वश में किया जाता जा सकता है। जब तक रहस्यवादी के हृदय में प्रेम नहीं है तब तक वह अनंत शक्ति की ओर एकाग्रित नहीं हो सकता। वह उड़ते हुए बादल की भांति कभी यहाँ भटकेगा कभी वहाँ, उसमें स्थिरता नहीं आ सकती। इसलिए ऐसे प्रेम की उन्नति होनी चाहिए जिसमें बंधन नहीं बांधा बांधा हो, जो कलुषित और बनावटी नहीं हो। उस प्रेम के आगे फिर किसी ज्ञान की आवश्यकता नहीं है।
गुरु प्रेम का अंक बढ़ाए दिया, अब पढ़ने को कुछ नहीं बाकी। इस प्रेम के सहारे रहस्यवादी ईश्वर की अभिव्यक्ति पाते हैं। आठों पहर मतवाला लागी रहे, आठों पहर की छाक पीवे, आठों पहर मस्ताना माता रहे, ब्रह्म की छोल में साथ जीवे, साँचे ही कहतु और साँचे ही कहतु है। और उस समय उस प्रेम में कौन कौन से दृश्य दिखाई पड़ते हैं? गगन की गुफा तहाँ गैब का चांदना, उदय और अस्त का नाम नाही, दिवस और रैन तहाँ नीक नहीं पाइए, प्रेम और प्रकाश के सिंध माही। सदा आनंद दुख द्वंद व्यापे नहीं, पूर्णानंद भरपूर देखा, मर्म और भ्रांति तहाँ नीक आवे नहीं, कहें कबीर रस एक पेखा। प्रेम की इस महत्व की उपेक्षा कौन कर सकता है? रहस्यवाद की दूसरी विशेषता है कि उसमें आध्यात्मिक तत्व हो। संसार की नीरस वस्तुओं से बहुत दूर एक ऐसे वातावरण में रहस्यवाद रूप ग्रहण करता है जिससे सदैव नई नई उमंगों की सृष्टि होती है। उस दिव्य वातावरण में कोई भी वस्तु पुरानी नहीं दिखती। रहस्यवादी के शरीर में प्रत्येक समय ऐसी स्फूर्ति रहती है जिससे वे अनंत शक्ति की अनुभूति में मग्न रहता है और सांसारिकता से बहुत दूर किसी ऐसे स्थान में निवास करता है जहाँ ना तो मृत्यु का भय है, ना रोगों का अस्तित्व है और ना शोक का ही प्रसार है। उस दिव्य मिठास में सभी वस्तुएँ एक रस मालूम पड़ती हैं और कवि अपने में उस स्फूर्ति का अनुभव करता है जिससे ईश्वरीय संबंध की अभिव्यक्ति होती रहती है। उस आध्यात्मिक दशा में रहस्यवादी अपने को ईश्वर से मिला देता है और उस अलौकिक आनंद में मस्त हो जाता है जिससे संसार के सूखेपन का पता ही नहीं लगता। उस आध्यात्मिक तत्व में अनंत से मिलाप की प्रधानता रहती है। आत्मा और परमात्मा दोनों की अभिन्नता स्पष्ट प्रकट होती है। रहस्यवाद की तीसरी विशेषता यह है कि वह सदैव जागृत रहे, कभी सुप्त न हो। उसमें सदैव ऐसी शक्ति रहे जिससे रहस्यवादी को दिव्य और अलौकिक झांकी दिखती रहे। यदि रहस्यवादी की शक्ति अपूर्ण रही तो रहस्यवादी अपने ऊँचे आसन से गिरकर यहाँ वहाँ भटकने लगता है और ईश्वर की अनुभूति को स्वप्न के समान समझने लगता है। रहस्यवाद तो ऐसा हो कि एक बार ही रहस्यवादी वह शक्ति प्राप्त कर ले कि निरंतर ईश्वर में लीन हो जाए।
जब उसमें एक बार यह क्षमता आ गई कि वह ईश्वरीय विभूतियों को स्पर्श कर अपने में संबद्ध कर ले, तब यह क्यों होना चाहिए कि कभी कभी वह उन शक्तियों में से हीन रहे। रहस्यवादी की चौथी विशेषता यह है कि अनंत की ओर केवल भावना ही की प्रगति न हो, वरन संपूर्ण हृदय की आकांक्षा उस ओर आकृष्ट हो जाए। यदि केवल भावना ही ऊपर उठी और हृदय अन्य बातों में संलग्न रहा तो रहस्यवाद की कोई विशेषता ही नहीं रही है। ब्रह्मा ने सृष्टि रचना की, जिसमें चार प्रकार के जीवों की उत्पत्ति हुई। अंडज, पिंडज, स्वेदिज, उद्भिज। सारी सृष्टि ब्रह्मा और महेश का पूजन करने लगी और माया का तिरस्कार होने लगा। माया इसे सहन न कर सकी। जब उसने देखा कि मेरे पुत्र मेरा तिरस्कार करा रहे हैं तो उसने तीन पुत्रियों को उत्पन्न किया, जिनमें छत्तीस रागनियाँ और तिरसठ स्वर निकलकर संसार को मोह में आबद्ध करने लगे। सारा संसार माया के सागर में तैरने लगा और मोह और पाखंड का प्रभुत्व दिखने लगा। संत लोग इसे सहन न कर सके और उन्होंने सत्पुरुष से इस कष्ट के निवारण करने की याचना की। सत्पुरुष ने इस अवसर पर एक व्यक्ति को भेजा जो संसार को मायाजाल से हटाकर सत्पुरुष की ओर ही आकर्षित करे। इस व्यक्ति का नाम था कबीर। विश्व निर्माण के विषय में इसी धारणा को कबीर पंथी मानते हैं। कबीर स्वयं इसे स्वीकार करते हैं और कहते हैं कि वह सत्पुरुष द्वारा भेजे गए हैं और सत्पुरुष ने अपने सारे गुणों को कबीर में स्थापित कर दिया है। इसके अनुसार कबीर अपने और सत्पुरुष में भेद नहीं मानते। धन्यवाद।